पहले पेजर अटैक, फिर वाकी टॉकी अटैक और उसके बाद सोलर अटैक और कुछी देर में लिबिनॉन में अफरा तफरी मच जाती है और कई इलेक्ट्रोनिक डिवाइजेज अब दुकानों से जादा सडकों पर फैले हुए नजर आ रहे थे। ऐसा अटैक किसी बेदेश में पहली बार हुआ था जहां लीदियम बैटरी के जरिये दुश्मन का खेल सेकंड्स में ही खतम कर दिया गया लेकिन इसके जवाब में हिस पुल लहा भी कहा चुप बैटने वाला था चुप नहीं बैटा और उसने भी इसरेल पर कई मिसाइल्स बहां ये चोटी चोटी लडाईयां एक फुल स्केल वार में तब्दील होने जा रही थी जो लडाई अब तक इसरेल और हमास के बीच दुनिया भर में देखी जा रही थी अब वो हमास से हटके हिस बुल लहा और इसराइल के बीच बढ़ती जा रही है इसलिए अब ये ब किया पहले भी कोई वार हो चुका है या नहीं? देखे हिस्पुल्ला एक लेबनीज, शिया, इसलामिस्ट पॉलिटिकल पार्टी और मिलिटेंट ग्रूप है जो ग्लोबली सबसे भारी हत्यारों से लेस एक औरगिनाइसेशन है जिसको एरान एक बड़े पैमाने पर सपोर्ट करता है 1980 के दर्शक में लेबनॉन में एक भारी पैमाने पर सिविल वार चल रहा था और इस समय ही सबसे पहले हिस्पुल्ला ग्रूप बनाया गया था शुरुवात में इसका फॉर्मेशन साउथ लेबनॉन पर इसराइली कबजे का मुकाबला करने के लिए किया गया था जो 2000 तक जारी रहा जब तक इसराइली सेना वापस नहीं गई लेकिन तब के हिस्पुल्ला और आज के इस और्गनाइजेशन में जमीन आसमान का फर्क है आज हिस्पुल्ला के मिलेटरी बिंग लेबनॉन मिलेटरी से भी जादा मजबूत है हिस्पुल्ला इतना ताकतवर हो चुका है कि आज लेबनॉन को पीट पीछे कहीं न कहीं वो ही चला रहा है इसलिए हिस्पुल्ला की मिलेटरी के पास दुनिया के वेस्ट हत्यार मौजूद हैं और उसकी ग्राउन फोर्स में भी कई लोग शामिल है हिस्पुल्ला के नेता हसन नसर अलाह का कहना था कि उनके पास एक लाग फाइटर्स हैं आलंकि एक्सपर्ट्स का मानना है कि उनके पास बस 15,000 से 20,000 ही ट्रेंड मिलेटंस हैं इसके अलावा उनके पास 30,000 पार्ट टाइम मिलेटंस हैं जो कि उनके मेंबर्स ही हैं इरान ने हिस्पोल्लाह को लंबी दूरी और टागेट व्लॉक करने वाले रॉकिट्स भी हैं जिससे इसराइल के important infrastructure को destroy किया जा सके और इसराइल के कॉस्टिल एरिया को damage कर उसकी नेवी के movement को रोका जा सके लेकिन हिस्पोल्लाह के जादतर weaponry छोटे, portable और बिना guide वाले surface to surface artillery rockets हैं जो कहीं न कहीं उसकी एक weakness भी बन जाते हैं फिर भी ये weapons जादा amount में होने की वज़ा से उन्हें कहीं न कहीं इसका फायदा भी मिल जाता है इसके अलावा हिस्पोल्लाह के पास रूसी SA-22 जैसे defense system जो plane, helicopter, ballistic और cruise missile के साथ साथ drone को भी निशाना बना सकती हैं ये weapons इसराइली सेना के लिए एक बड़ी चनौती हैं जो अपनी air force पर बहुत जादा निर्भर करती हैं वहीं इसराइल की अगर military को देखें तो उसमें लगभग एक लाख तेहतर हजार active soldiers शामिल हैं और इसने हाल ही में हमास और Hezbollah के साथ हुए जंग की वज़ा से 3 United States of America का भी full support मिलता है IDF के Arsenal में लगभग 200 टैंक शामिल हैं जिसमें primarily शामिल हैं मेरकावा प्लाटफॉर्म के टैंक इसके अलावा 300 टोड अलेट्री आर्टिलरी पीसेज, 6400 self-propelled guns और अमारे का द्वारा बनाये गए M270 multiple launch rocket system जैसे 300 rocket artillery systems लेकिन IDF की primary strength उसकी air force है जो बड़े पैमाने पर अत्याधुनिक अमारे की aircraft से बनी हैं जिसमें सैकडों F-16 और F-35 jet शामिल हैं IDF अपने special forces के लिए भी जाना जाता है जैसे की सेरेट मटकल योनिट, counter terrorism और high value target operations में एक important role निभाती है ये special forces हेजबुला के साथ किसी भी बड़े जंग में एक X-factor जरूर साबित हो सकती है जो उसकी high ranking militants को neutralize करने और पकड़े गए इसराइलियों को बचाने पर focus रहेगी अगर दोनों की बात करें साथ तो हेजबुला एक European country के बराबर military power रखने वाला देखा जाता है जिसमें रूसी और इरानी सेनाओं के साथ training दिये जाने वाले strong militants शामिल हैं और इसके साथ ही उनके पास इन दोनों देशों के top हतियार भी है वहीं IDF technology, comprehensive support infrastructure और एक well organized command structure से काफी जादा benefit मिलता है एसराइल का defense budget और advanced military hardware उसे एक बहुत बड़ी advantage रेता है हाला कि हेजबुला के पास extensive rocket barages का बहुत अच्छा system है इसके अलावा उनकी guerilla warfare technique और human shield का use करने की च्रमता इसराइली military के लिए एक अनोखा और चनौती पूर्ट खत्रा बनाती है लेकिन इसरेल ने जिस तुरहा Lebanon में हिस्पुला के commanders को मार गिराया था और जिस तुरहा वहाँ pager blast जैसे mission को अंजाम दिया था उससे इसरेल इस जंग में काफी आगे नज़र आ रहा है लेकिन ये जंग आज से शुरू नहीं हुई थी इसके पीछे भी दशों को पुरानी एक कहानी है जिसमें Palestine और हमास तब भी included थे और आज भी ये जंग उसकी वज़ा से ही शुरू हुई है इसराइल ने जून 1982 में लेबिनॉन पर आक्रमन करना शुरू कर दिया था क्योंकि South Lebanon से Palestine Liberation Organization ने उन पर कई सारे हमले पड़ोसी देश से शुरू कर दिये थे लेबिनॉन में वैसे ही पीछे साथ सालों से Civil War चल रहा था जिसकी आर्मे Palestine Organization इसराइल पर निशाना साथ रही थी लेबिनॉन में एक Friendly Government इंस्टॉल करने की उमीद ने इसराइल ने Southern Lebanon पर कबज़ा कर लिया और West Beirut पर इसराइल की आर्मी ने कबज़ा कर लिया जहाँ पीएलो ने अपना Headquarter बना रखा था और अब इसराइली फोर्स ने उसे घेर लिया था लेकिन एक समझोते के बाद पीएलो ट्यूनीजिया के लिए रवाना हो गया लेकिन इसराइल की सेना Lebanon में रुखी रही और Civil War को शान्त करने में लगी रही इसराइल यहाँ Palestine refugees और उसके खिलाब जितने भी लोग थे उन्हें neutralize करने का काम करती रही लेकिन कुछ Lebanese group को यह सब पसंद नहीं आ रहा था और तब कई सारे Lebanese groups ने एक अपना group बनाया जिसका काम Israel forces को Lebanon से हटाना था जिन में से एक group शिया Muslim समुदाय से था अब यहाँ से शुरू होता है साब Hezbollah का formation जो कि Muslim नेताओं के दिमाग की उपच थी जिससे फुली तरीके से एरान का समर्थन प्राप था और उसे इसराइल को ख़देरने का आदेश दिया गया था इसमें उन्यूद्स को भी शामिल किया गया जो marginalized family से belong करते थे और जो बेका वैली और बेरूट साउधन सबब्स के गरीब एरिया से आते थे जिन में शिया Muslims को ये चुना करते थे देखते देखते Hezbollah चल दी ही Lebanon में एक important और strong force बन गया इसके बाद आतो है साब 1982 और 1986 का समय जहां कई different militant groups ने foreign military presence के खिलाफ कई हमलों को अंजाम दिया लेकिन इन हमलों में कहीं न कहीं सबसे ज़ादा Hezbollah का ही हाथ था मगर यहां सबसे बड़ा हमला 23 October 1983 को capital वेरूट में देखा गया जहां कई बैरकों की इमारत पर बंबारी में 300 से ज़ादा फ्रांसे सी और अमारे की शांती सैनिक मारे गए इसके पीछे भी Hezbollah का ही हाथ था इसके बाद ये बार और ज़ादा बढ़ गया और फ्रांस और अमारिका के लिए अब Hezbollah एक main target बन चुका था इरान और रशिया के सपोर्ट से अब तक Hezbollah की लड़ने की श्रक्ति इस हद तक बढ़ गई कि वो दूसरे ग्रूप्स के साथ इस्राइली आर्मी को साउथ लेबिनॉन में लितानी नदी पर वापस जाने के लिए मजबूर करने में सक्षम हो गया फिर आता है साल 1992 अब लेबिनॉन का civil war खतम हो चुका था और वहाँ अब fresh elections करवाये जाते हैं मगर एक shocking fact इसमें ये भी था कि इन चुनावों में अब Hezbollah भी लड़ रहा था Hezbollah को काफी लोगों ने सपोर्ट किया और लेबिनॉन की 128 सीटों वाली विधान सभा में 8 सीटे चीट कर parliamentary politics में यहां से उसकी entry हो गया मगर इसके बाद उसकी दूसरे ग्रूप से भी सपोर्ट मिलता है और अब allies के साथ उसकी parliament में 8 से seats 62 हो चाती है अब यहां यह सब possible हो पाया उसके social program की वज़ा से जो वो उन एरियाज में चलाता आया है जहां वो सबसे मजबूत है जिससे इसका प्रभाव बढ़ता ही रहा लेकिन जब civil war के बाद TAF government पर sign किये गए तो इसने civil war को खत्म करने और सभी लेबिनानी मलेशिया को भंग करने के लिए लेबिनान constitution में संचोधन किया मगर Lebanese government government हेजबुलाह को खत्म नहीं करना चाहती थी लेबिनानी government ने हिजबुलाह के military wing को एक Islamic resistance force घोशित कर दिया जिसका उदेश है इसराइली कबजे को समाप करना था और उसको एक militant organization के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए उसका ऐसा कहना था जिस वज़े से हिजबुलाह अपने पकड़ वहाँ on ground और सरकार में भी मजबूत करता रहा जिसके बाद हिजबुलाह लगातार इसरेल पर हमला करता रहा और वो टैफ government का उलंगन करता रहा जोकि इसराइल से बरदाश नहीं हुआ और उसने 1993 में operation accountability शुरू किया जोकि हिजबुलाह की attack के जवाब में शुरू किया गया था और ये war साथ दिन तक चला इस इसराइल यो ऑपरेशन के तीन उदेशे थे हिजबुलाह पर सीधे हमला करना हिजबुलाह साथ लिबिनॉन में जिस बेस को इसराइल पर हमला करने के लिए यूज़ करता था उसको उसके लिए मुश्किल बनाना और लिबनानी government पर हिजबुलाह के खिलाफ प्रेशर बनाना ताकि वो इस group को रोक सके इस वार में हिजबुलाह को काफी नुकसान हुआ और 118 लिबिनॉनी नाकरिक मारे गए और 500 से अधिक घायल हो गए और 1000 इमारते नश्टों में फिर एक हफते बाद यूनाइटिट स्टेट्स ने यहां इंटरवीन किया और दोनों के बीच सीज फायर करवा दिया हलंकि उस समझोते का पूरी तुरह सम्मान नहीं किया गया हिजबुलाह ने लिबिनॉन के भीतर से इसराइली नाकरिकों को निशाना बना कर इसराइल में रॉकेट लाँच करके बार बार इस सीज फायर समझोते का उलंगन किया है हिजबुल्ह को लितानी नदी के उत्तर में खदेड ने और इसराइल पर रॉकेट हमलों को समाप्ट करने के प्रयास में इसराइल की अगली बड़ी कतीविधी ओप्रेशन ग्रेप्स ओफ रैथ एप्रिल 1996 में फिर से शिरू होता है यहां दोनों पक्षों में मिलिटरी और सिविलियन कैजुल्टीज हुए और लेबिनॉन की बुन्यादी धाचा पुरी तुरह से डामेज हो गया इस हमले में कम से कम 106 नागरिक मारे गए और लगभग 116 घायल हो गए लेकिन हिजबुल्ला और इसराइल के बीच सबसे बड़ी लड़ाई 2006 में शिरू हुई जो अब तक की इन दिनों के बीच एक फुल फ्लिजड वार था 2006 में हिजबुल्ला के बॉर्डर पार हमले के कारण ये वार शिरू हुआ था 12 जुलाई 2006 को हिजबुल्ला मिलिटेंस ने बॉर्डर पार करके इसराइली हिस्से में पेट्रोलिंग कर रहे दो सोल्जर्स की चान ले ली इसके अलावा हिजबुल्ला ने कई सारे रॉकेट्स इसराइल बॉर्डर टाउंस में दागे जिससे इसराइल ने भी इसका मूँ तोड जवाब दिया घात लगाकर किये गए हमले में तीन सैनिक मारे गए दो इसराइली सैनिकों को हिस्पुल्ला दौआरा पकड़ लिया गया और लेबिनॉन में चला दिया गया लेबिनॉन में एक आसफल बचा प्रियास में पांच और लोग मारे गए हिस्पुल्लाह ने abducted soldiers की रिहाई के बतले में इस्पुल्लाह रखे गए लेबिनॉन कैदियों की रिहाई की मांगी इस्पुल्लाह के ठिकानों पर हवाई हमले और तोप खानी की आग से जवाब दिया इस्पुल्लाह ने बेरूत के राफिक हरीरी इंटरनाशनल एयरपोर्ट सहित हिस्पुल्लाह मिलिटेंट ठिकानों और लेबिनॉनी नागरिक बुनियादी धाशे दोनों पर अमला किया इसके बाद आईडिएफ ने साउथ लेबिनॉन पर ओन ग्राउंड ऑपरेशन शिरू किया इस्पुल्लाह ने हवाई और नौसैनिक नाकबंदी भी लगा दी हिस्पुल्ला ने तब नौर्दन इस्पुल्लाह में और आईडिएफ के साथ एक गुरिला वारफेर शिरू कर दिया माना जाता है साथ के इस जंग में 1191 से 1300 लेबिनॉनी मारे गए और 165 इस्पुल्लाह इस्पुल्लाह की शर्तें कई बार तयार और संशोधित की गई सफल समझोते में कई हाफते लग गए हिस्पुल्लाह ने बिना शर्त सीजफायर की इच्छा बरकरा रखी जबके इस्पुल्लाह के बीच ततकाल बिना शर्त सीजफायर करने की गुहार लगाई जिसके बाद दोनों के बीच सीजफायर अग्रिमेंट हुआ लेगिन इस वार का कोई अन्जाम नहीं हुआ जोहां एक्सपुल्लाह का कहना है कि ये वार कोई नहीं जीता वहीं हिस्पुल्लाह और आईडिया दोनों अपने आपको जीता हुआ मानती है इसके बाद आने वाले सालों में इनके बीच छोटे मोटे ही एसकलेशन देखे गए मगर ये सब इसराइल और पिलिस्टाइन बॉर के इस बाद बदल किया ओक्टुबा 2023 में हिस्पुल्लाह ने गाजा के समर्थन में इसराइल पर एक रॉकेट अभ्यान शिरू किया था जिसमें 1149 लोग मारे गए और लगभग 2500 को बंदे बना लिया गया था इसराइल ने जवाबी फाइरिंग की और लेबिनॉन में 97,000 लोगों को अपने घरों से मजबूरन जाना पड़ा जिन में से 566 लोग मारे गए वहीं नॉर्दन इसराइल के सीमा शेत्र से लगभग 60,000 इसराइलियों को निकाल दिया गया दोनों पक्षों के लोग अभी तक अपने घरों को नहीं लोटें इसराइल ने लेबिनॉन और सीरिया में हिजबुल्ला के ठिकानों पर कई हमले किया जिसमें कई सीनियर हिजबुल्ला और हमास नेता मारे गए 28 जुलाइ को इसराइल के कबजे वाले गोलान हाइट्स में एक फुटबॉल मैदान पर 12 सीरियाई बच्चों की हत्या कर दी गई एक ऐसी घटना जिसने विवाद को जनम दिया इसराइल और हिजबुल्ला ने इस घटना की जम्मेदारी से इनकार कर दिया लेकिन इसराइल ने कुछ दिनों बाद साउधन बेरूत में हिजबुल्ला कमांडर पुआद शुक्र की हत्या का कारण इस प्राजिनी को ही बताया शुक्र की हत्या साथ हमास के राजने तिक नेता इसमाईल हानिये की भीव कुछी दिनों में हक्तिया ने इस एरिया को हाई अलट पर छोड़ दिया है हेजबुल्लह ने शुक्र की हक्तिया का बतला लिने के लिए अगस्ट के अंत में एक रॉकेट हमला शिरू किया था जुसके बाद इन दोनों में ये जंग अब बढ़ती जा रही है हेजबुल्लह को शांत करने के लिए इसरायल ने पेजर अटाक करवाया जुसके बाद हेजबुल्लह के कई मिलिटेंट्स सक्मी हो गए और उसके ही थोड़े दिन बाद हिजबुल्ला के दो टॉप कमांडर्स को भी नियोटराइज कर दिया गया जुसके बाद अब हिजबुल्ला थोड़ा बाकफुट पर नसर आ रहा है और अब देखना ये है साब कि क्या ये लड़ाई 2006 की तरह एक फुल फ्लिच्ट वार में बदलेगी या यहां भी कोई देश इन दोनों के पीच सीज पायर करवाने आएगा या नहीं तो दोस्तों ये है हेजबुल्ला मिलेटरी और एसरायल मिलेटरी की कहानी और इन में से कौन पावरफुल है आप समझी गए होंगे आपको कौन पावरफुल लगता है कॉमेंस म ने किया है तो वो भी कर दें साथ वी बेल आइकॉन प्रेस करना बिलकुल ना भूले ताकि हमारी वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके